हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंदीदा यूट्यूब चैनल Rai Educational में। सभी मित्रों को सुप्रभात, गुड मॉर्निंग। तो आज के मॉर्निंग सेशन में आज के प्रमुख अखबारों से कई इंपॉर्टेंट न्यूज़ अपडेट को कवर करेंगे, जिनमें प्रमुखता से बात करेंगे यूपीटीटी। जी हाँ, कल रात में मैंने आप लोगों को कम्युनिटी टैब में पोस्ट किया था कि न्यूज़ चैनल्स पे क्या दिखाया जा रहा है। तो यूपीटीटी परीक्षा 8 जनवरी को हो सकती है संभावित, इसको देखेंगे वो हर जगह से। और आज के न्यूज़पेपर में भी ये सारी चीज़ें दिखाई गई हैं और कल का जो टेलीविज़न टेलीकास्ट आ रहा था उसको भी आप लोगों के समक्ष रखूंगा। Ctet 2019 का कल रिजल्ट आया दिसंबर का और मैक्सिमम लोग क्वालिफाई हुए। कल रात से ही लगातार खुशखबरी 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 करके व्हाट्सएप ग्रुप पूरा भरा पड़ा है, हर जगह से मैसेजेस फ़ोन कॉल्स आ रहे हैं। तो सभी को बहुत बहुत बधाइयाँ। जिनके लिए भी मैंने कुछ भी किया है उनको तहे दिल से बहुत बहुत बधाई। और आप ऐसे ही अपने जीवन में उच्च शिखर पर आगे बढ़ते रहें और आपका जो सपना है एक शिक्षक बनने का, एक योग शिक्षक बनने का, उसमें आप ज़रूर सफल हों सभी लोग। तो Ctet 2019 में 5 लाख से ज़्यादा लोग सफल हुए हैं, इसको पूरा डिटेल करेंगे। और डिजी लॉकर से अपना रिजल्ट आपको लेना है। और 82 नंबर जो है वो S C S T O B C वालों के लिए, क्योंकि सबसे ज़्यादा इसी से रिलेटेड क्यूरीज आ रही थी, तो इसको भी हम लोग देख लेंगे। Lt ग्रेड नए साल में मिलेंगे नियुक्ति पत्र और 69,000 भर्ती में अभी कितना लगेगा समय, इसको भी चर्चा करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो मैक्सिमम से मैक्सिमम शेयर करना जरूर है और चैनल पर नहीं तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो मित्रों, सबसे ज़्यादा जो चर्चा का विषय है वो है यूपीटी, यूपीटीटी परीक्षा। वो क्यों? क्योंकि संभावित तिथि 22 दिसंबर से वो एक्सीड होकर अब वो जनवरी में संभावित है कि परीक्षा होगी, लेकिन कल रात से ये चीज़ सबसे ज़्यादा वायरल हो रही है कि 8 जनवरी को हो सकती है आपकी टीटी परीक्षा। ये उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी टीटी 2019 नए वर्ष में 8 जनवरी को हो सकती है। परीक्षा नियामक पदाधिकारी अनिल भूषण चतुर्वेदी ने कहा है कि शासन को 8, 11 और 19 जनवरी को परीक्षा कराने का प्रस्ताव भेजा है। शासन स्तर पर 8 जनवरी को टीटी कराने पर सैद्धांतिक सहमति बनी है। यानी ये तीन तीन, तीन तिथियां थी, 8 जनवरी, 11 जनवरी और 19 जनवरी। लेकिन शासन स्तर पर 8 जनवरी को ज़्यादा मान्यता मिली है और लोगों ने इस पर सहमति भी जताई है। विशिष्ट शिक्षा राज्य मंत्री सती द्विवेदी को मंजूरी के बाद नई तारीख घोषित की जाएगी। तो ये जल्द ही आपको यहाँ पर देखने को मिल सकती है। अपनी तरफ से अपनी तैयारी जोरों शोरों से रखिए और इसको देखिए कल रात में ही न्यूज़ चैनल्स पर दिखाया। तो ये देख सकते हैं, मैंने इसी को डायरेक्टली पोस्ट कर दिया था कि 8 जनवरी को हो सकती है यूपीटीटी परीक्षा। ये न्यूज़ 18 पे आ रहा था कल रात में ही। और 16 लाख अभ्यर्थियों ने किया है आवेदन, दो पालियों में होगी आपकी यूपीटीटी परीक्षा। तो 8 जनवरी को शासन की तरफ से मंजूरी लग रही है कि मिल जाएगी। तो अपनी तैयारी बहुत ज़ोरों शोरों से रखें, क्योंकि अब समय आपके पास लगभग से लगभग एक हफ्ते का समय है और इसी में आपको जो करना है वो करना है। तो डिस्क्रिप्शन में पूरी यूपीटीटी प्लेलिस्ट की लिंक दे दी है। ट्रिक्स, तुक्का ट्रिक्स अब आपको बहुत ढेर सारे काम आएंगे, तो प्लेलिस्ट में है, उसको ज़रूर देख लीजिएगा।
अब बात करते हैं Ctet 2019 दिसंबर परीक्षा की। तो Ctet परीक्षा का रिज़ल्ट कल इतनी तेज़ गति से आपका सीबीएसई ने काम किया है तो कहीं ना कहीं काबिल तारीफ़ काम है। कुल उम्मीदवारों में बाईस दशमलव पाँच पाँच प्रतिशत अभ्यर्थी पास हुए हैं। परीक्षा देने वाले चौबीस लाख पाँच हज़ार एक सौ पैंतालीस अभ्यर्थियों में से पाँच लाख बयालीस हज़ार दो सौ पचासी अभ्यर्थी पास हुए हैं। पेपर एक में दो लाख सैंतालीस हज़ार तीन सौ छियासी और पेपर दो में दो लाख चौरानवे हज़ार आठ सौ निन्यानवे अभ्यर्थी पास हुए हैं। परीक्षा एक सौ दस शहरों में आयोजित की गई थी। कुल तीन लाख बारह हज़ार पाँच सौ अट्ठावन महिलाओं में Ctet क्वालिफाई किया है और दो लाख उनतीस हज़ार सात सौ अट्ठारह पुरुषों ने Ctet पास किया। यानी कि पुरुषों के कंपैरिजन में महिलाओं ने बहुत ज़्यादा बाजी मारी है और ऐसे ही आप लोग आगे बढ़ते रहिए। मेरी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। हमसे जुड़े हुए मैक्सिमम से मैक्सिमम जितनी भी बहनें हैं, जितने भी महिला कैंडिडेट हैं, मैक्सिमम लोगों का चयन हुआ और बहुत ही अच्छे जो हमारा टारगेट था वन टेन प्लस का मैक्सिमम स्कोरर इसी के अराउंड में है। तो आप सभी को बहुत बहुत बधाई। ऐसी अपनी मेहनत जारी रखिए और इसमें मेरा कोई श्रेय नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आपकी मेहनत और आपके माता पिता का आपके साथ आशीर्वाद है। तो ऐसे आगे बढ़ते रहिए। और देखिए Ctet परीक्षा के आंसर की और एमआर शीट भी कुछ दिन पहले जारी कर दी गई थी, तो इतना जल्दी कार्य किया है तो कहीं ना कहीं बहुत काबिल तारीफ वाला काम है। अब आगे बात करते हैं कि रिजल्ट रिजल्ट का क्या क्रियाकलाप है। तो जितने भी पास उम्मीदवार हैं Ctet सर्टिफिकेट डिजी लॉकर से डाउनलोड करना होगा। Ctet पास उम्मीदवारों को लॉग इन डिटेल्स जारी की जाएगी। लॉग इन डिटेल्स के जरिए वो अपना सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकेंगे। लॉग इन डिटेल्स पास उम्मीदवारों के मोबाइल नंबर पर भेजी जाएगी। जल्दी सर्टिफिकेट डिजी लॉकर में अपलोड कर दिए जाएंगे। तो डिजी लॉकर एक ऐप है जिसको आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करेंगे। उसके बाद अपना उसमें आपको आधार से उसको कनेक्ट करना होगा, है ना। फिर वहाँ से आप सारा चीज़ क्रियाकलाप उसमें कर सकेंगे। अपने जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं उसको आप उस फॉर्म में, डिजिटल फॉर्म में आप रख सकते हैं वहाँ पर। ये एक सरकार की तरफ से, शासन की तरफ से एक नया क्रियाकलाप है। तो ये सारी चीज़ों में और नंबरों की बात की जाए तो याद रखिए बयासी नंबर पर जितने भी कैटेगरी वाले हैं, यानी कि जितने ओबीसी हैं, एससी हैं और एसटी हैं, वो पास माने जाएंगे, याद रखिएगा। और नब्बे नंबर है बस सिर्फ और सिर्फ जनरल के लिए। तो याद रखिएगा जनरल हैं आप तो आपके लिए नब्बे नंबर पास मार्क्स है। इसके अलावा आप कोई भी कैटेगरी हैं तो आपके लिए बयासी अंक है, ठीक है। अब बात करते हैं, कई लोग पूछ रहे हैं कि सर अन्य राज्य की भर्तियों में या डी ट्रिपल एस बी में, के वी एस में अप्लाई कर सकते हैं? जी बिल्कुल, आपकी कैटेगरी के अंतर्गत अगर देखिए डी ट्रिपल एस बी में वहाँ पर मांग लिया कि पार्टिकुलर आपका जनरल कैंडिडेट या इसके समकक्ष लोग ही अप्लाई करेंगे, तो मैक्सिमम जहाँ तक मुझे पता है वो नब्बे नंबर वाले को ही अप्लाई किया जाता है। लेकिन अगर कैटेगरी की बात कर लें तो फिर अगर आपका बयासी अंक है ऐसे ऊपर है तो आप भी अप्लाई कर सकते हैं, अगर वहाँ पे मेंशन रहा नोटिफिकेशन में तो ऐसा। तो ये कुछ डिटेल रही आपके लिए Ctet परीक्षा के रिगार्डिंग।
और ग्यारह हज़ार से अधिक पदों पर होगी भर्ती, एसएससी ने घोषित की सीजीएल के पदों की संख्या। सी सीजीएल आपके 2018 के तीसरे चरण की परीक्षा उनतीस को है। तो ये कहीं ना कहीं आप लोग के लिए अच्छी बात है। कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल सीजीएल परीक्षा 2018 के तहत ग्यारह हज़ार से अधिक पदों पर भर्ती की जाएगी। कर्मचारी चयन आयोग ने शुक्रवार को पदों की संख्या घोषित कर दी है। और सीजीएल 2018 के तहत तीसरे चरण की लिखित परीक्षा उनतीस दिसंबर को प्रस्तावित है। तीसरे चरण की परीक्षा के बाद अभ्यर्थियों के स्किल टेस्ट करना होगा और फिर अंतिम रूप से उनका चयन परिणाम घोषित किया जाएगा। तो आपके लिए पदों की संख्या बता दी गई है ग्यारह हज़ार। आप आगे बढ़ने की कोशिश ज़रूर करें। अब बात करें Lt ग्रेड की तो नए साल में मिलेंगे नियुक्ति पत्र। Lt ग्रेड चयनितों से Tgt के इंटरव्यू में शामिल न होने की अपील की गई है ताकि आपके जो चयनित अभ्यर्थी हैं उससे रिलेटेड मैक्सिमम लोगों को यहाँ पे चांस मिल सके और जो लोग एक्चुअल में होना चाहते हैं उनका हो जाए। तो कहीं ना कहीं बहुत अच्छी बात है यहाँ पर। और Lt ग्रेड शिक्षक भर्ती परीक्षा के चयनितों को नए साल में नियुक्ति मिल जाएगी। उनका अभिलेख सत्यापन का काम पूरा हो चुका है और आपके जनवरी की शुरुआत में नियुक्ति की संस्तुति शासन को भेजी जाएगी। उधर तमाम प्रतियोगी छात्रों ने Lt ग्रेड के चयनितों से मांग की है कि वे चयन बोर्ड की ओर से आयोजित होने जा रहे Tgt के इंटरव्यू में शामिल न हो। इससे प्रॉब्लम क्या होगी कि देखिए आपका तो Lt ग्रेड में हो गया है तो बहुत अच्छी बात है, तो आप Tgt interview में जाएंगे तो प्रॉब्लम Tgt कैंडिडेट को पड़ेगी, है ना। आपका तो एक जगह सिलेक्शन हो गया, आपको क्या है, आप तो इंटरव्यू करने जाएंगे वहाँ पर, फिर आपका मान लीजिए यहाँ पे भी सिलेक्शन हो गया तो एक सीट आप तो लेंगे नहीं यहाँ पे, तो एक सीट ये ख़राब हो जाएगी। तो कहीं ना कहीं अगर दूसरे व्यक्ति का होता है जो Tgt के लिए एलिजिबल है तो कहीं ना कहीं ये अच्छी बात हो जाती है ना। तो मेरे तरफ मेरी तरफ से आप सभी से यही गुजारिश है कि जितने भी आपके Lt ग्रेड के चयनित अभ्यर्थी हैं जो इस चैनल के माध्यम से ये वीडियो देख रहे हैं कि वो बस Lt ग्रेड का नियुक्ति पत्र जल्द आपको मिल जाएगा नए वर्ष में, तो आप उस पर रहें, Tgt की इंटरव्यू में ना जाएं। बाकी Tgt Pgt के जितने भी कैंडिडेट हैं इस वीडियो को देख रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज़रूर देख लें। आपके Tgt Pgt interview विशेष के लिए मैंने वीडियोस बना रखी हैं, तो ज़रूर देखें और लाभ उठाएं उसका। तो ये कुछ कटिंग है जो अभ्यर्थियों के हर जगह वायरल हो रही है। चुनौती एट the rate दो हज़ार बीस, न्यायिक प्राधिकरण के ऊपर चुनौतियाँ क्या हैं कि कम से कम पाँच साल लगते हैं एक मुकदमे के निपटारे में। मुकदमों का भारी अंबार न्यायिक प्रक्रिया के लिए चुनौती बन गया है। इंडिया जस्टिस रिपोर्ट के अनुसार भारत में किसी मामले के निपटारे में कम से कम पाँच साल लगते हैं और मुकदमा उच्च न्यायालय जाता है तो वह अवधि आठ वर्ष हो जाती है। सुप्रीम कोर्ट जाने पर यह अवधि दस से बारह वर्ष हो जाती है। तो ये होता क्यों है, इतना लंबा प्रक्रिया चलती क्यों है, उसका बेसिक सा रीज़न है कि न्यायाधीशों की भारी कमी है। एक जुलाई 2019 के हिसाब से अगर बात की जाए तो 25 हाई कोर्ट के एक हज़ार उन्यासी स्वीकृत पदों में से 403 खाली हैं। इलाहाबाद हाईकोर्ट में 160 में से चौवन पद और जिला व अधीनस्थ कोर्ट में बाईस हज़ार आठ सौ तैंतीस में से इक्यावन सौ बत्तीस पद खाली हैं। यूपी की निचली कोर्ट के बत्तीस सौ पच्चीस पदों में से बारह सौ आठ पद रिक्त हैं और हाईकोर्ट में पाँच वर्ष में तीन सौ इकसठ जज, निचली कोर्ट में इक्यासी सौ बावन जज की ज़रूरत होगी। तो कहीं ना कहीं ये सबसे बड़ा चैलेंज है आपके न्यायाधीशों के भारी कमी को दूर करने के लिए। अगर ये कमियां दूर होती आने वाले समय में और आपके पीसीएसजे के थ्रू मैक्सिमम कैंडिडेट यहाँ पर अगर एलिजिबल होते हैं तो कहीं ना कहीं ये अच्छी बात रहेगी और जल्द से जल्द भर्तियों का निस्तारा होगा। अब इसको लेकर उनहत्तर हज़ार भर्ती के अभ्यर्थी बहुत ज़्यादा डरे और सहमे हुए हैं। बोल रहे हैं कि सर इतना अगर समय लगेगा तो हम लोगों का क्या होगा। सीधी और स्पष्ट बात बता दूं आप लोगों को, तो ये याद रखिएगा, जो होना है इस भर्ती का वो ये भर्ती का 2020 में सारा तय तमाम हो जाएगा। इस चीज़ को आप जान लीजिए। बाकी आप बहुत मजबूत है अपने पक्ष की तरफ से, तो इसको लेकर परेशान होने की आपको आवश्यकता नहीं है कि हमारा क्या होगा। आप सभी बिल्कुल सेफ साइड हैं और जो भी भर्ती से रिलेटेड अभ्यर्थी हैं जो तय मानक पर इस भर्ती प्रक्रिया में बने हुए हैं उनका होना तय है। बस इम्पॉर्टेंट बात यह है कि डेट मेंशन हो और बहुत लंबा ये भर्ती बहुत ज़्यादा नहीं चलने वाली, इस वर्ष के अंतर्गत ही आपको ये कंप्लीट भर्ती हो जाएगी। इस चीज़ का दावा रहा आप लोगों के समक्ष। तो best of luck, thank you so much.